Hey, welcome to success Mantra education. दोस्तों, आज दुनिया में 190 से ज़्यादा देश कोरोना महामारी से लड़ रहे हैं। कोरोना virus ने लाखों लोगों को अपनी चपेट में लिया है और कई हज़ारों लोग जो है कोरोना virus से अपनी जान गंवा चुके हैं। दोस्तों, आप जानते हैं कि कोरोना virus के अलावा भी हमारी धरती पर छह ऐसे खतरनाक और जानलेवा virus पाए जाते हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इस वीडियो में आपको ये सारे virus बताने वाला हूं, बने रहिए मेरे साथ। यदि आप चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो subscribe कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो सबसे पहला लिस्ट में हमारे जो सबसे पहला नंबर है दोस्तों, वो है आपका marburg virus. Marburg virus दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ सतासठ में सामने आया था, जब जर्मनी में एक लैब में काम करने वाले कुछ वर्करों में ये virus फैल गया था। दरअसल उस लैब में युगांडा से कुछ मंकी एक्सपेरिमेंट करने के लिए लाए गए थे, लेकिन उन मंकी में ये virus प्रेजेंट था, जिसकी वजह से उस लैब में काम कर रहे वर्करों में ये virus फैल गया था। दोस्तों, जो marburg virus होता है ये ebola virus की तरह ही होता है। यदि किसी व्यक्ति को marburg virus की चपेट में कोई व्यक्ति आ जाता है तो उसको तेज बुखार होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह, जिसके बाद जो कंडीशन क्रिटिकल होती जाती है तो उसके बॉडी से खून निकलने लगता है और बाद में जो है ऑर्गन फेलियर जैसे केसेस सामने आते हैं और जिसकी वजह से व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। यदि हम marburg virus के मोर्टेलिटी रेट की बात करें तो इसका मोर्टेलिटी रेट जो शुरू में था वो था 25%, यानी कि 100 में से 25 लोग जो है मरते थे इस virus से। लेकिन बाद में जब ये वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2000 में इसका एक केस सामने आए थे कोंगो कंट्री में, जिसमें इसका मोर्टेलिटी रेट था 80%, यानी, यानी कि 100 में से 80 लोग जो है इस virus के कारण मर रहे थे, जो इसकी चपेट में आ रहे थे। सो दूसरे नंबर पे दोस्तों जो सबसे खतरनाक virus आता है वो है आपका hepatitis. जी हाँ, आपने सही सुना दोस्तों। अभी तक वैज्ञानिकों ने 5 प्रकार के hepatitis virus को डिस्कवर किया है, जिसमें से ए, डी, ई ये पहले 3 हैं और जो दूसरे हैं वो हैं hepatitis बी और hepatitis सी। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, दुनिया में जितनी भी डेथ होती हैं उसमें से 96% डेथ hepatitis बी और hepatitis सी की वजह से होती हैं। आपको जानकर दोस्तों हैरानी होगी, दुनिया में कुल 325 मिलियन लोग ऐसे हैं जो hepatitis virus से पीड़ित हैं। 325 मिलियन का मतलब हुआ दुनिया में साढ़े बत्तीस करोड़ लोग जो है hepatitis virus के संक्रमण से जी रहे हैं। और यदि हम बात करें तो हर साल इसके साढ़े सत्रह लाख से ज़्यादा केस हर साल सामने आते हैं। यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो hepatitis virus होता है ये हमारे लिवर पर सीधा सीधा अटैक करता है, ठीक है। हमारे लिवर से रिलेटेड डिसीज हो जाती हैं और अंत में जो है लिवर कैंसर जैसी बीमारियां भी सामने निकल कर आती हैं और अंत में जो है व्यक्ति की मौत हो जाती है। थर्ड नंबर पे दोस्तों जो virus है वो है हमारा hiv यानी कि aids virus हम जिसे बोलते हैं। दोस्तों hiv की फुल फॉर्म है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी virus. इसके नाम में ही छुपा हुआ है इम्यूनो डेफिशिएंसी, यानी कि ये सीधा सीधा व्यक्ति के इम्यून सिस्टम पे असर करता है। ये व्यक्ति के इम्यून सिस्टम को पूरी तरह से बर्बाद कर देता है, जिसकी वजह से एक छोटी से छोटी बीमारी भी जो है हमारे शरीर के लिए घातक सिद्ध होती है। यहाँ पे मैं कुछ आंकड़े आपको hiv virus से रिलेटेड बताना चाहूँगा। डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट कहती है जब से इस virus को खोजा गया है अब तक यह बत्तीस मिलियन लोगों की जान ले चुका है, यानी कि लगभग जो है इससे तीन करोड़ बीस लाख लोग अब तक अपनी जान इस virus से गंवा चुके हैं। यदि हम वर्ष 2018 की बात करें तो जो अप्रॉक्सीमेटली केस उस समय तक थे वो थे सैंतीस पॉइंट नाइन मिलियन, यानी कि तीन करोड़ उनासी लाख लोग जो है hiv संक्रमण से इस दुनिया में जी रहे हैं। और 2018 की उसी आंकड़े की बात करें तो उसी साल सात लाख सत्तर हजार लोगों ने इसी virus के कारण अपनी जिंदगी त्याग दी थी, यानी कि इस virus ने सात लाख सत्तर हजार लोगों की जान ली थी। ठीक है, सो यहाँ पे हम बात करते हैं नेक्स्ट virus की जो हमारी लिस्ट में आता है फोर्थ नंबर पे, वो है influeza. नाम दोस्तों आपको सुनने में लग रहा होगा बहुत इजी है, ठीक है, influeza virus. तो यहाँ पे मैं दोस्तों आपको बताना चाहूँगा influeza भी कोविड नाइन्टीन की तरह महामारी के रूप में फैलता है। यहाँ पे जो आपको दोस्तों जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में हर साल तीस से पचास लाख जो है क्रिटिकल केस influeza के सामने आते हैं, जिसमें से तीन लाख से लेके साढ़े छः लाख लोगों की मृत्यु influeza virus से हो जाती है। अकेले यदि हम यूएसए की बात करें तो वर्ष दो हज़ार उन्नीस में बाईस मिलियन केस जो है इसके सामने निकल के आए थे और इस influeza virus ने वर्ष दो हज़ार उन्नीस में बारह हज़ार से ज़्यादा लोगों की जान यूएसए में ली थी और दुनिया का तो आंकड़ा ही अलग है दोस्तों। ठीक है, यदि हम influeza virus की बात करें तो influeza को फ्लू भी बोला जाता है, ठीक है, और फ्लू से रिलेटेड यदि या एक घटना जो है इतिहास से जुड़ी है कि जो फ्लू है वो महामारी के रूप में फैला था वर्ष उन्नीस सौ अठारह में, जिसे स्पेनिश फ्लू के नाम से जाना जाता है। उस समय स्पेनिश फ्लू ने दुनिया की चालीस परसेंट आबादी को इन्फेक्ट कर दिया था और लगभग पचास मिलियन लोग अपनी जान गंवा चुके थे सिर्फ फ्लू के कारण, यानी कि पाँच करोड़ लोग की मृत्यु इस virus की वजह से हो गई थी। नेक्स्ट जो हमारी लिस्ट में virus है दोस्तों वो है आपका hanta virus. दोस्तों hanta virus का केस अभी हाल फिलहाल में ही आपने सुना होगा, पिछले महीने खबर आई थी कि चाइना में एक व्यक्ति की जो है hanta virus के कारण मौत हो गई है। दोस्तों hanta virus जो होता है वो दरअसल जो चूहे होते हैं उनके मलमूत्र में पाया जाता है। तो जो व्यक्ति उसके मलमूत्र के कॉन्टैक्ट में आता है और उसमें जो यदि वो virus होता है तो उस व्यक्ति में आ जाता है। hanta virus जो होता है दोस्तों वो व्यक्ति से व्यक्ति में नहीं फैलता, यानी कि हवा में नहीं फैलता। यदि हम इसकी बात करें हिस्ट्री की तो यूएसए में भी इसके काफ़ी केस सामने आ चुके हैं। पहला केस इसका उन्नीस सौ तिरानवे में आया था और अभी तक इसके कुल 600 से ज़्यादा केस यूएसए में आ चुके हैं, जिसमें 36% यानी कि 400 से ज़्यादा लोग अपनी जान इस virus से गंवा चुके हैं यूएसए के अंदर, ठीक है। और hanta virus की यदि हम बात करें तो इससे भी एक महामारी की घटना जुड़ी हुई है। वर्ष 1950 में कोरियन वार के समय ये hanta virus जो है सैनिकों में फैल गया था। 3000 से ज़्यादा सैनिक जो है इसकी चपेट में आ गए थे और लगभग जो है 500 से ज़्यादा जो है सैनिक थे इस hanta virus की वजह से अपनी जान गंवा चुके थे। नेक्स्ट जो आखिरी virus दोस्तों हमारे लिस्ट में आता है उसका नाम है दोस्तों ebola virus. जी हाँ, आपने सही सुना, ebola virus. Ebola virus जो होता है दोस्तों वो बैट यानी कि चमगादड़ों में पाया जाता है। सबसे वर्स्ट कंडीशन ebola virus की हो जाती है जब ये अपनी क्रिटिकल कंडीशन में पहुंच जाता है। यदि किसी व्यक्ति को ebola virus होता है दोस्तों उसको 2 से लेके 21 दिन का समय लग जाता है जब सिम्टम सामने आने लगते हैं। तो इसके जो सिम्टम होते हैं दोस्तों बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं। गले में इन्फेक्शन हो जाता है, सारी बॉडी दुखने लग जाती है, बहुत ज़्यादा सिर दर्द होने लगता है, उल्टियाँ लग जाती है, डायरिया की कंडीशन हो जाती है। और इसके बाद जो क्रिटिकल कंडीशन होती है उसमें हमारी जो किडनी और लीवर हैं वो फेल हो जाते हैं, जिससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। और भी इसकी क्रिटिकल कंडीशन में केस जो है सामने निकल के आते हैं, सिम्टम निकल के आते हैं, वो है जो हमारी बॉडी होती है उसमें से ब्लड, जो ऑर्गन्स होते हैं उनमें से ब्लड इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों निकलने लगता है, जिससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। दोस्तों जो मोर्टेलिटी रेट ebola virus का है वो है 25 से लेकर 90% इन्फेक्टेड एरिया में, लेकिन जो इसका एवरेज मोर्टेलिटी रेट माना जाता है दोस्तों वो माना जाता है 50%। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा ebola virus की अभी तक कोई वैक्सीन नहीं बनी है, थेरेपी के द्वारा ही इस virus का जो है इलाज किया जाता है। और काफ़ी जो है अफ्रीकन कंट्री हैं जिसमें ebola virus के केस सामने आए थे और वहाँ भी जो है काफ़ी हज़ारों लोगों हज़ारों लोगों ने जो ebola virus की वजह से अपनी जान गंवाई थी। तो हमारी दुनिया में ये छः virus ऐसे हैं जो बहुत ही ख़तरनाक हैं और हर साल हज़ारों लोगों। तो ये थे छः सबसे ख़तरनाक virus. कैसा लगा आपको ये वीडियो मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। शुक्रिया।